कि की सबसीडरी बूक्स होती क्या है और ये shooters कि इस question हमारा objective और subjective दोनों ऐसका होता है तो subsidiary books यानि ही सहाय उस्तके subsidiary books वहां पर ही जो होती है जहां पर business का जो आकार बड़ा होता है अब business के आकार से मतलब क्या है business के आकार से मतलब है जहां पर प्राजेक्शन की number of projections ज्यादा होते हैं उसे बिजनेस ये मागते हैं कि वह business बड़ा है तो जहां पर more projection होगी वहां पर क्या यूज होगी subsidiary books और जहां पर less transaction होगी वहां पर क्या यूज होगी जर्नल देखो अगर कम transaction है तो के लिए जर्नल से काम चल जाता है लेकिन अगर transactions ज्यादा है तो वहां पर हमें subsidiary books बनाने पड़ती हैं subsidiary books का मतलगा शायद उसके यानि कि जर्नल को 8 part में divide कर दिया जाता है 8 subsidiaries book होती है और जरूरी नहीं है कि 8 की 8 बनाई जाए जी नहीं वह according to business की जो नीर है उसके according हम कम या पूरी की पूरी full रख सकते हैं अगर हमारा जो सारा का सारा काम cash में हो रहा है तो हमें cash book बनाने की जरूरत है और कोई book बनाने की जरूरत होगी ही नहीं लेकिन problem कहां आती है जब cash credit दुनों में काम होता है तो हमें क्या होगा credit में अगर हमारा purchase a sale हो रहा है तो उसके लिए हमें कई book बनाने पड़ती है चल्ड़ पहले उसके नाम लिखी देती है कि कितने टाइस की होती है subsidiary books कौर कौर सी है तो जो subsidiary books है सबसे पहले है cash book second है purchase book third है sales book fourth है purchase return book fifth है sales return book sixth है wills receivable book seventh है wills payable book और eighth and last है journal proper या journal journal आब इनको करते हैं इनमें क्या क्या होता है देखो सभी cash और bank से related जो भी entry होती है वो हमारी cash book में आती है it means cash से जो भी related entry होंगी cash plus bank ठीक है तो bank और cash से related सभी entry किस में आएगी cash book में आएगी cash के अलावा credit purchase से related तो देखो यह कोशन कहीं पूछा जाता है कि purchase books में कौन सी transactions जाती है तो purchase book में तो only credit purchase transaction जाती है बट purchase account में credit purchase और cash purchase दोनों जाती है और यही main difference होता है purchase book और purchase account में जो हम आगे करेंगे लेकिन यहाँ पर हम यह जा लेते हैं कि purchase अगर book आ गया तो only credit purchase इसके अदर जाएगा उसकी बाद इसी तरह sales book में भी only credit sale यादि कि अगर हमने credit sale किया है तो उससे related जो return transaction है वह हमारे sales book में जाएगी purchase return book purchase return book देखो इसका एक नाम आ जाता हो वह होथी important है purchase return ना देकर हमें क्या दी दे रहता है return outward देखो इसी हम किस तरह से याज रख सकती है purchase यहाँने या हमने सामान खरीता लेकिन हमें वह पसंद या यानिकि उसकी quality ऐसी नहीं थी जैसे हमें पहले बताया हुआ था या फिर quantity में कोई कभी है कुछ भी मतलब उसमें कुछ defect है तो उसे हम वापिस कर रहे हैं वापिस करना यानिकि purchase की विपाल को अकर बाहर कर रहे है तो उसका मतलब क्या हुआ आउट करना यानिकि return outward किसे कहें कि हम purchase return को और mostly questions में purchase return नहीं जेकर return outward दिया जाता है तो अमारे purchase return में क्या आता है only जो purchase return कर रखे only credit purchase return ठीक है याद रखना credit आएगा हमेशा cash वाली कोई भी transaction हो purchase से हो sales से हो purchase return से sales return से सारी की सारी किसके अंदर से जब यह cash book के अंदर चली जाती है यह बहुत important है याद रखने वाले बात और sales return को क्या बोलते है return inward देखो इसका नाम कैसे याद रख सकती हो return inward sales करेंगे sales करें तो समान बाहर जा रहा है अगर वही समान हमारे पास वापीस आ रहा है तो इसका मतलब in हो रहा है यालिए फर्म के अंदर आ रहा है तो वह क्या हो रिक्टर इसमें क्या आता है इसमें इस बुक में आता है only credit sales return प्रांजेक्शन यानि कि इस बुक के अंदर किन की entry होगी जो credit sales return में है उसके बाद है अगर हम credit में credit पर सावान sale कर रहे हैं तो वह एक हमारा हमें क्या करता है वह कहता कि वह इतने time period के बाद हम आपको पैसा लोटा देगी वह प्रोमिजरी note या bill of exchange लिख कर लिखते हम है वो उसे क्या करवाले दे साई करवाले दे ही वह इसने time period बाद हमें amount दे देना तो उसे कहते bills receivable यह हमारे में किसका काम करती है क्योंकि कुछ time period के बाद हमारा क्या उतना है पैसा में मिलना है तो bills receivable भी किसलिए दिया जाता है credit shares कर रही हम तो हमें हमारे हमें क्या मिलेगा bills receivable मिलेगा और bills payable किसके रहे काम करता है liability के लिए जिस तरह से हमने सामान पे चाहुगा पर तो अमधार पर सामान खरीद कर उन्हें will of exchange लिख कर दे सकते हैं तो उसे बहते हैं bills payable और उड की जुन transactions की inventory होती है वो होती है हमारी bills payable book में उन्हें हुंदी भी बोलते हैं पहले उन्हें हुंदी बोला जाता है लेकिन अब उनका नाम क्या किया जाने लगा bill of exchange मतलब इंडिया में उनका जो first order use किया जाता था वो क्या जाता था हुंदी के नाम से महजा जाता था किसे bill of exchange को ठीक है उसके बारत journal proper जर्नल proper में कौन सी transaction आएगी जो transaction इन साथों कि साथों को उसमें नहीं आए वो transaction हमारे journal proper में आएगी तो वो transaction कौन सी हो सकती है हमें क्या दिया जाता है example भी ले जाता है और ये कुछ है जाता है ये transaction किस में आएगी देखो माल लोग X से machinery purchase की ठीक है तो इसकी entry क्या होगी इसकी entry होगी machinery account debit to X तो देखो machinery account कोई है machinery से related books नहीं ना तो उसकी entry कहां पर होगी जर्नल प्रोपर में होगी और कई बार बच्चे इसी में कम कुछ हो जाते हैं क्योंकि यहां पर purchase आगे तो सी दाल दिया purchase जी नहीं machinery है access related है तो वो किस में आएगी जर्नल प्रोपर में आएगी लेकिन अगर यहीं पर machinery की जज़ा क्या होता गुट्स होता ठीक है कि पांच लात रुपए की गुट्स की तो वहां पर यहां पर क्या जाता पर्चेज अगा होगी तब यह हैंनी किस में होती है तब यह हैंनी होती हमारे purchase बुक में परचेज बुक याशे बुक में बुर्श से रिलेटेट्ट राजाक्शन आती है और और एसेट से रिलेटिड अगर क्रेडिट है तो वो ट्राजेक्शन किस में जाएगी जर्णल प्रोप पर गए तो आपको समझ में आ गया होगा कि किस में क्कों सी ट्राजेक्शन जाती है उसके बाद अब हम करते हैं कि सबसेडरी बुक्स बनाने के बेनिफिट क्या है किसलि तो इसको बनाने के हमने बेनिफिट क्या क्या होगी फिर्स्ट वैरिटिट है दिविजन ओफ वर्प दिविजन ओफ वर्प अकोर्डिंग तू यूवर एबिलिटी अगर हम जर्नल बना रही है तो उसे एक इस परसण बनाएगा जरूरी नहीं है उसे सारी सारी जर्चेशिस सही गर्म्यार क्योंकि कой बार हम क्या करती है कभी कि परचेस के आगे, कभी परचेस के हुआगी, कभी सेर्स ई रिटाइन के ते उसमें क्याव करता हो करना को कुई ठाजसें बुले कि पो डहाजा ह는데 चान्स हो जाते. और एक इंप्लोईस अगर बार बार एक काम को करेगा तो वो क्या हो जाएगा उसमें एक्सपर्ट हो जाएगा और में स्पेशलाज़ेशन का क्या मिलेगा बेनिफिट लेगा यानि कि जो डिविजन जो काम है जो आपस में डिवाइड कर दिया गया हूं कि ability के according तो उसका benefit हम अगर ये काम बार बार किसी परसन से करवा रहे है तो वो काम उसको करने में क्या हो जाता है एक्सपर्ट हो जाता है उसके बाद और पॉइंट है create responsibility देखो अगर किसी परसन को ये सोबरना है कि वही परचेज से रिजेटिंट सारा काम आपको करना है और से रिजेटिंट सारा काम आपको करना है तो अगर कल को परचेज में या से रिज में कोई भी एर होती है अगर परचेज बुक ये मिंती है तो जिसंट को परचेज को काम सวपा गया है उसको हम क्या ठारा सकते हैं responsible ठहरा सकते हैं और जिसको sales का काम सोपा गया है उसको sales book के लिए responsible ठहरा सकते हैं इसमें क्या है वो यह नहीं करेगा कि मैं इसी रेजिमेवार नहीं हूँ क्यों क्योंकि उसका वही काम था और वही उसने सही तरीके से नहीं किया तो उसे हम क्या ठहरा सकते हैं, उसे responsible ठहरा सकते हैं, उसके बाद fourth point है, flexibility, ये तो N.E.S.O.K.V.S. ने कई बार पुचा जाता है, कि सभी की सभी, आठो की आठो सबसीडरीज बुक बनाना कम पर सही है, देखो ये गलत है, क्योंकि ये according to firm, differ करता है, कि किसी firm में अगर credit पर सामान जा रहा है, तो वो कौन सी बुक अपने पास रखता है, वो रख भी सकता है, वो नहीं भी रख सकता, वो उनके उपर depend करता है, तो इसमें क्या होती है, flexibility होती है, यहाँ वहाँ पर flexibility की जनापर क्या लिखा होता है, fix लिखा होता है, कि आठो की आ 10-bit होता है, और कोई भी fraud करता है, तो उसे easy से पता चल सकता है, कैसे पता चल सकता है, क्योंकि अगर एक परसन सारे काम को करता है, तो अगर वो fraud करना चाहाँ तो कर सकता है, बट अगर काम को अलग अलग parts में divide कर दिया जाए, तो उसके fraud को पकड़ने में वे बहुती आशा क्योंकि कई वो जो मारी एंट्री है वो कई हो के हाथों से जाएगी जिससे उसकी फ्लोर को हम आसानी से पता कर सकते हैं उसके बाद इससे क्या होगा पोष्टिंग करने में आसा लिए हो जाएगी. पोष्टिंग को तक क्या होता है? देखो, सबसे पहले डॉकुमेश्ट से किस में एंट्री की जाती है General में एARS पर्राह रिंट्री ठीमर में इसमें क्या की जाती है किस में बेर्ट दीवार कोश्टिंग की जाती है अगर सभी के लिए हमें अलग-अलग बनाई हैं तो उनके लिए अकाउंट बनाना बहुत ही इजी हो जाता है क्योंकि एक ही जगया पर एक परसन से रिलेटिड आइटामस मिल जाती है तो ये थे हमारे सबसीड्री बुक के बेनिफेट और सबसीड्री बुक की टाइप इसा मत कीजिए की इजी है तो उसे और अची तरह से कीजिए ताकि उसमें से तो गलती ना हो कि फिकर्टी हो जाए तो कोई नहीं लेकिन अगर इजी में से भी गलती करेंगे तो हमारा टेस्ट क्लियर हो बिल्कुल भी नहीं हो सकता हमने करवा दिया है उतके स्टुनेंट्स का यह कहना था कि मैं जो आप करवा रहे हो कि बाहर तो कुछ नहीं करना पड़ेगा जी नहीं जो पॉल सब द आपके बाच लिए तो फूल करवा रहे हो जो मैं करवा एज उसके बारे तो कुछ कहर नहीं सकते लेकिन पर द्यांन चुटे नहीं क्योंकि एक दो पॉइंट ऐसा हो जाता तो स्लीक हो जाता है तो उसको ध्यान पे रखकर हमें यह सीरिज तही आती है थैंक यू फोर बॉचिंग इस वीडियो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल और शेयर विजर प्रेंट थैंक यू